नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूँ मनीष अवस्थी। तथ्य में आज बात होगी दुनिया के महानतम वैज्ञानिक और भारत के पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम की। हर साल 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन भारत के पूर्व राष्ट्रपति स्वर्गीय डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती को याद करने के लिए मनाया जाता है। इंडिया के मिसाइल मैन डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम देश के 11वें राष्ट्रपति रहे। एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक और शिक्षक भी। एक टीचर के नाते वे हमेशा स्टूडेंट से जुड़े रहे, उन्हें आगे बढ़ने की प्रेरणा देते रहे। इस बंधन को मनाने के लिए हम हर साल 15 अक्टूबर को World Students Day मनाते हैं। इसकी शुरुआत 2010 में हुई थी, जब संयुक्त राष्ट्र संगठन, जिसे यूएनओ कहते हैं, ने शिक्षा और छात्रों के प्रति उनके लगाव पर प्रयासों को देखते हुए World Students Day घोषित किया था। आज उनके जयंती पर हम आपको उन्हीं के संघर्षों की कहानी सुनाने जा रहे हैं। जी हां, संघर्ष में बीते बचपन के कई साल तथ्य में। डॉक्टर अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम का तमिलनाडु के रामेश्वरम एक के एक मुस्लिम परिवार में जन्म 15 अक्टूबर 1931 को हुआ था। उनके पिता नाव से हिंदुओं की तीर्थ यात्रा कराते थे, लेकिन जल्द ही उन्हें यह व्यवसाय खोना पड़ा, जिससे परिवार आर्थिक संकट में आ गया। डॉक्टर कलाम का बचपन बहुत संघर्ष में बीता और उन्हें परिवार की मदद करने के लिए एक अखबार बेचने का काम भी मिला। अब्दुल कलाम करियर, जी हाँ, एपीजे अब्दुल कलाम का करियर कैसा रहा? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के बाद कलाम ने रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, जिसे डीआरडीओ कहते हैं, एक वैज्ञानिक के रूप में शामिल हुए। इन्होंने प्रसिद्ध वैज्ञानिक विक्रम साराभाई के साथ भी काम किया। उन्नीस सौ उनहत्तर में doctor APJ Abdul Kalam ISRO, Indian Space Research Organisation आ गए और वहाँ पर इन्होंने परियोजना निर्देशक के पद पर काम किया। इसी पद पर काम करते समय भारत का प्रथम उपग्रह रोहिणी पृथ्वी की कक्षा में 1980 में स्थापित किया गया। इसरो में शामिल होना डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के लिए बहुत ही सौभाग्य की बात थी, क्योंकि उनको ऐसा लगा कि जिस उद्देश्य के लिए वह जी रहे हैं उनका वह उद्देश्य पूरा होने लगा है। वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ चौसठ में अब्दुल कलाम ने अमेरिकी संगठन नासा में भी दौरा किया। भारत के प्रसिद्ध परमाणु वैज्ञानिक राजा रमन्ना ने पहला परमाणु परीक्षण किया, जिसमें कलाम जी को परीक्षण करने के लिए बुलाया गया। 1970 से 1980 के दशक में डॉक्टर अब्दुल कलाम अपने कार्यों की सफलता के कारण देश के प्रसिद्ध वैज्ञानिक बन गए और ख्याति बढ़ने के कारण उस समय की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने अपने कैबिनेट की मंजूरी के बिना ही कुछ गुप्त कार्यों के लिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को अनुमति दी थी। साल 2002 में राष्ट्रपति बने थे अब्दुल कलाम। आपको ये जानना जरूरी है। साल 2002 में राष्ट्रपति बने थे अब्दुल कलाम। भारत सरकार ने 1981 में कलाम साहब को पद्म भूषण, 1981 में कलाम साहब को पद्म भूषण और फिर 1990 में पद्म विभूषण, उन्नीस में देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया। भारत रत्न पाने वाले वे देश के तीसरे राष्ट्रपति हैं और उनसे पहले सर्वपल्ली राधाकृष्णन और जाकिर हुसैन को भारत रत्न दिया जा चुका है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को उन्नीस में 1999 में रक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया। इसी दौरान तब के तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने उन्नीस सौ छियानवे में पोखरण, पोखरण राजस्थान के पोखरण में दूसरी बार परमाणु परीक्षण किया। अब्दुल कलाम को 2002 में भारत का 11वां राष्ट्रपति चुना गया था। राष्ट्रपति बनने से पहले देश के मिसाइल मैन रहे डॉक्टर कलाम। कलाम साहब ने रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो में एक साइंटिस्ट यानी कि वैज्ञानिक और एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में काम किया था। कलाम ने भारत के 11वें राष्ट्रपति बनने से पहले भारत के सिविलियन स्पेस और मिलिट्री मिसाइल प्रोग्राम को विकसित करने में भी अमूल्य योगदान दिया। देश में बैलिस्टिक मिसाइल और टेक्नोलॉजी को इंडिपेंडेंट बनाने के बाद अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन कहा गया। अब आपको बताते हैं, जी हां, तथ्य में डॉक्टर कलाम की मृत्यु कैसे हुई। बता दें, 27 जुलाई 2015 को डॉक्टर कलाम 84 साल की उम्र में भारतीय प्रबंधन आईआईएम शिलोंग में रहने योग्य ग्रह पर अपना विचार व्यक्त कर रहे थे, जब उन्हें कार्डियक अटैक हुआ, यानी कि दिल का दौरा, और वो भी बेहोश हो गए। लगभग शाम को साढ़े छह बजे उन्हें बेथानी अस्पताल में आईसीयू में ले जाया गया, जहां दो घंटे के बाद डॉक्टर कलाम की मृत्यु हो गई। तो तथ्य में आपने आज जाना कि आखिर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सहज, शालीन और उसके साथ-साथ एक महान राष्ट्रभक्त की तथ्य से जुड़ी तमाम बातें। तथ्य में आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।